हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Jyoti kimothi स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल पर Jyoti kimothi Vlogs में। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं जो प्रेगनेंसी के टाइम पे यूरिन का कलर होता है, क्या सच में हम लोग उससे जेंडर को कनेक्ट कर सकते हैं? और मेरे जो है दोनों बेटियों के टाइम पे जो है वो यूरिन का कलर जो है वो किस टाइप से था, और क्या ये बात सच है कि अगर यूरिन का कलर जो है वो येलोइश होता है, डार्क येलोइश होता है, तो हमें जो है वो जेंडर बेबी बॉय होता है, है ना? तो मैं एक चीज़ पहले क्लियर कर दूं कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है, है ना। सबसे मेन जो है वो येलोइश कलर का जो सबसे मेन, जो सबसे बड़ा कारण होता है वो ये है कि हाँ, जो बॉडी में जो है वो पानी की कमी है ना, और दूसरा जो है वो हार्मोनल चेंजेस है। प्रेगनेंसी के दौरान कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, समटाइम्स लेडीज़ को ब्लीडिंग वगैरह हो गई है ना, किसी को बीपी है, शुगर है, और थायराइड है, और तरह के जो भी फिजिकल लेवल पर जो भी हमारे हेल्थ इश्यूज़ की वजह से अगर हमें कोई मेडिसिन वगैरह चल रही हैं तो उसकी वजह से भी जो है वो येलो जो यूरिन का कलर है वो चेंज हो सकता है, ठीक है। और जो सबसे मेन बड़ा बड़ा कारण यही है कि अगर हम लोग सही से खा पी नहीं पाते, जिन लेडीज़ को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, तो उनका जो है वो बॉडी में जो है वो वाटर इनटेक कम हो पाता है, तो उसकी वजह से भी जो है वो यूरिन का कलर जो है वो चेंज हो जाता है, है ना। जो हम लोग ओल्ड वाइफ से सुनते हैं, है ना। हाँ, लेकिन ये बात सही है कि अ, मेरी अ, जो नानी है, है ना, वो इस समय जो है वो 89 ईयर ओल्ड है, तो उन्होंने भी जब मेरे को जो दूसरी डॉटर होने वाली थी तो उस टाइम पे मुझे एक बात पूछी थी कि जो जो बाथरूम का कलर है वो क्या रहता है, कि वो पीला है या वो सफ़ेद है। तो इसका मतलब ये है कि अब 89 ईयर में आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितने टाइम पहले उनके टाइम पे जो है वो किस हिसाब से, इसी हिसाब से वो लोग जेंडर को कनेक्ट करते थे, इसी हिसाब से अंदाज़ा लगाते थे कि क्या होने वाला है, है ना। तो मैं आपको अपना बताती हूँ, बड़ी बेटी के टाइम पे जो है वो, बल्कि उस टाइम पे तो मुझे कई सारी मेडिसिन और इंजेक्शन लगते थे क्योंकि मुझे ब्लीडिंग वगैरह होती थी, तो उस टाइम पे कभी कभी येलो रहता था और कभी वाइट टाइप का रहता था। ऐसा ऐसा नहीं कि कंटिन्यू जो है वो येलो रहता था, है ना, कभी येलो और कभी वाइट इस टाइप से रहता था। और जो इस टाइम की बात करूँ, अगर मैं सेकंड टाइम की बात करूँ तो इस टाइम पे जो है वो मुझे यूरिन का कलर जो है वो येलो रहा था। उसके बाद भी मुझे बेबी गर्ल हुई। तो फ्रेंड्स, आप लोग इससे अंदाज़ा लगा लीजिएगा कि अगर आपको भी यूरिन का कलर जो है वो येलो है, है ना, तो आप उससे ये मत मान के चलिएगा कि जेंडर जो आपको बेबी बॉय होने वाला है, कोई ज़रूरी नहीं है दोस्तों। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आया होगा। बहुत जल्दी मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, ऐसी इन्फॉर्मेटिव नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, thanks for watching friends.